हलो फ्रेंज आपका स्वागत है सहत पसंद रेसिपी इसमें आज मैं आपको बता रही हूँ विंटर सिजन के लिए एक बहुत ही बड़ा मज़िदा टेस्टी रेसिपी इसे आप चाहे तो ब्रिकफास्ट में खाईए या फिर जब भी हलकी फुलकी भूखो तब आप इसे ब डाल देंगे एक हरी मिर्च और एक अद्रक का टुकड़ा करीबन यह आधा इंच है तो अब यहाँ पर इसे हमें ग्राइंड कर लेना है इसका दर दरा सा हमें पेस्ट बना लेते हैं यह पीसा गया है और यहाँ पर मैंने पेन में बाउल पानी ने लिया है पानी को भी गर ढ़े लागया है तो अब इस स्टेट पर हमें पीषेवी मेटर डाल देते हैं मिक्स कर लेते हैं अब इसमें डालते हैं इसमें यहाँ बालन सैमोलीना एक कटोरी सूझी बारिक सूझी होनी चाहिए और फटा-फट अच्छिसे मिकस कर लेते हैं इसे हमें पकाना है जब तक कि सूजी अच्छे से पक नहीं जाए और बीजिश में आप इसे हिलाते रहें आप इसे ढख कर भी पका सकते हैं और गेस की फ्लेम को यहाँ पर मैंने कर दिया है low to medium सूजी अच्छे से पक जाए तब तक इसे हम पकाएंगे और हिलाते रहेंगे और यह दे देखिए यहाँ पर हलका से ठंडा हो गया है तो इसमें अब हम सभी मसाले डाल देते हैं तो अब डालेते हैं आदा छोटी चमच धन्या पाउडर आदा छोटी चमच जहीरा पाउडर चुटकी भर हल्दी एक छोटी चमच चीली फ्लेक्स आप इसकी जगे लाल मिर्च पा डाल देते हैं और एक से दो बड़ी चमच कटा हुआ प्यास जाल देंगे हाथ में थोड़ा सा तेल ले ले और फिर अच्छे से इसको मसलते हुए इससे मिक्स करते हुए इसका हमें डो तयार करना है इदे के डो तयार हो गया है और अब इसकी हमें कट्लेट बनानी है इस तरीकी से यह गोल आपको श्रिप देना है और इसी तरीकी से हम सभी इसके कट्लेट बना लेते हैं भी इस अभी बन गहीं देखे तो तेल गरम हो चुका है अभी जितने पैन में आ जाए उतने हम कट्लेट इसमें डालते हैं और इसमें मैंने बिल्कुल थोड़ा सा तेल ल अच्छे से जब नीचे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इस आप पल्टा लें अगर आपको से लग रहा है कि अभी अच्छे से गोल्डन ब्राउन नहीं हुए है उससे आप थोड़ी दर और फ्राय होंदे फिर पल्टा लें दोने साइड हम इसे गोल्डन ब्राउन करे ज्यादा दींदे इससे सहिवेहि नहीं लगता है घटा नाशटा है तूरिशी दोनों चाहिट से गुल्डन ब्रॉौन मुच गुलिट से लिक त्वरीयो हैं पृँ हुआ लेव अधिवा नाश्टा नाश्टा चुलिक रचलेहों ले को यह देखिए बहुत ही बढ़ा क्रिस्पी टेस्टी है हमारी पटाफट बनने वाली रेसिपी तयार हो चुकी है बहुत ही बढ़ा एक ट्रेट लगते हैं एक पर आप इसे जरूर ट्राइए कीजिए और मेरे चाहिए अब अभी तक सब्सक्राइब नहीं कहा है जल्दी सब्स सब्सक्राइब करें और पहला आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल अपले थैंक यू